हेलो गाइस, वेलकम बैक. आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि सी लैंग्वेज में जो Function होता है, क्योंकि जो पहली यूनिट है इसमें Function ही है तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो Function क्या होता है और कैसे बनाते हैं उसको एकदम बेसिक से समझेंगे आज हम। इससे पहले वाली वीडियो में हमने डेटा टाइप समझे थे, क्योंकि Function में रिटर्न टाइप समझना पड़ता है, उसके लिए ज़रूरी है कि आपको डेटा टाइप्स पता हो। तो वो हमने इससे पहले वाली वीडियो में पढ़ लिया था। आज हम बात करने वाले हैं फंक्शंस की। और यदि आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो मेक श्योर कि आप चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करो और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो। तो चलिए बात करते हैं Function की। तो जब किसी भी लैंग्वेज में हम Function बनाते हैं तो उसका बेसिक यूज ये है कि यदि कोई ऐसा कोड है जो आपको बार-बार एग्जीक्यूट करना पड़ती है, यदि कोई ऐसी लाइंस हैं जो बार-बार प्रिंट करवाना पड़ती हैं, तो उसको मल्टीपल टाइम्स नहीं लिखते हुए हम क्या करते हैं, एक ब्लॉक बना देते हैं और उसमें उस कोड को लिख देते हैं और उस ब्लॉक को एक नाम दे देते हैं और इसी को कहा जाता है Function. तो इसलिए अगर Function की एकदम बेसिक डेफिनेशन बताऊं जो आप एग्जाम में भी लिख सकते हैं, वो है कि Function एक ब्लॉक ऑफ कोड होता है जो एक पर्टिकुलर टास्क को परफॉर्म करता है और Function हम इसलिए बनाते हैं ताकि उस कोड को हम बार-बार रीयूज कर पाएं, बार-बार लिखना ना पड़े पर हम यूज उसका मल्टीपल टाइम्स कर पाए, इसलिए हम एक बार Function बना देते हैं। ठीक है, so Function is a block of code जो क्या करते हैं, कब रन होता है, वो रन तभी होगा जब आप उसको कॉल करोगे, और हम उसको कॉल किस जगह करवाएंगे, जहां हमको उसकी नीड होगी। अब अगर हम एक Function बनाते हैं तो ये हमारे ऊपर है, हम चाहें तो उसको डेटा पास भी कर सकते हैं, मतलब उसको आर्ग्यूमेंट दे सकते हैं। यदि हमको लगता है कि नहीं देनी है आर्ग्यूमेंट्स तो बिना आर्ग्यूमेंट्स के भी फंक्शंस होते हैं। ठीक है, तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी होती है कि जो आपका Function है उसको हम जो डाटा पास करते हैं उसको या तो पैरामीटर बोलते हैं या आर्ग्यूमेंट्स बोलते हैं। अभी हम इसी वीडियो में एक एग्जांपल भी देखने जा रहे हैं। तो Function are used to perform certain actions and they are important for reusing the code. एक बार कोड को डिफाइन कर दो और उसको कितनी भी बार यूज कर सकते हो आप। तो अब हम आ जाते हैं यहाँ पर, हमारे पास में सी का जो Function है उसके तीन एस्पेक्ट्स होते हैं। देखो, यदि हम अपना मेन Function बना रहे हैं, तो यदि हम अपना Function बना रहे हैं तो उसमें हमारे साथ में क्या हो रहा है कि हमको उसको डिक्लेयर करना पड़ता है पहले, ताकि कंपाइलर को ये पता चल जाए कि अगर मान लो आपने उसकी डेफिनेशन बहुत बाद में दी है लेकिन कॉल पहले करवा दिया है, तो उस समय एरर आ जाती है अगर हम डिक्लेयर नहीं करते हैं तो। तो डिक्लेरेशन इसलिए जरूरी है कि आपने प्रोग्राम में किसी भी जगह पे Function बनाया हो और आप उसको कहीं पर भी कॉल करवा रहे हो तो आप कंपाइलर को इन्फॉर्म करते हैं इस डिक्लेरेशन के थ्रू कि भैया इस नाम का एक Function दिखेगा जो हमने आगे कहीं बनाया है, तो आप एरर मत देना। ठीक है, तो ये हम डिक्लेरेशन कहाँ करते हैं, ग्लोबल, मतलब जो वॉइड मेन या इंट मेन जो Function बनाओगे उस मेन Function के ऊपर सिर्फ डिक्लेयर कर देते हैं, वो भी हम देखेंगे अभी, ठीक है? तो ये किसको बताता है? कंपाइलर को। उस फ़ंक्शन के बारे में क्या क्या जानकारी देता है? ये बताता है कि उसका नाम क्या है, ठीक है? उस फ़ंक्शन में वो आर्ग्यूमेंट्स लेता है कि नहीं लेता है? यदि लेता है तो कितनी लेता है? और उसका रिटर्न टाइप क्या है? मतलब वो किस प्रकार की वैल्यू को रिटर्न करेगा? तो यहाँ पर इस जगह एक डेटा टाइप होता है कोई सा भी, जो हमने पढ़े थे उनमें से कोई भी डेटा टाइप। फिर क्या होता है, जब आपने डिक्लेयर कर दिया, अब हमने क्या किया, फ़ंक्शन बना दिया, तो उस फ़ंक्शन को जहाँ पर भी वो चीजों को यूज करवाना है, प्रोसेस करवानी है, तो हम उसको करते हैं कॉल। तो प्रोग्राम में कहीं पर से भी आप अपने फ़ंक्शन को कॉल करवा सकते हैं। जो पैरामीटर लिस्ट है वो अगर आपने दो आर्ग्यूमेंट दी थी, यानी दो नंबर का सम करा रहे थे, तो आप हमेशा दो ही नंबर दोगे। ऐसा नहीं कर सकते कि एक ही नंबर दिया या चार नंबर दे दिए या तीन दे दिए, ये पॉसिबल नहीं है। तो जब कॉल करेंगे तो हम उतनी ही आर्ग्यूमेंट्स या पैरामीटर्स देंगे जितनी हमने फ़ंक्शन के डिक्लेरेशन में या डेफिनेशन में दी हुई है, ठीक है। अब फाइनली हम आ जाते हैं अपने फ़ंक्शन की डेफिनेशन पे। ये जो डेफिनेशन है इसमें हमारे एक्चुअल स्टेटमेंट्स हैं, ठीक है। एक्चुअल स्टेटमेंट्स कैसे हैं, जिसमें क्या क्या रहेगा, जो भी आप मान लो दो नंबर को ऐड करवा रहे थे तो उस वाले फ़ंक्शन के अंदर लिखा हुआ है c equals to a plus b, ठीक है, और प्रिंट करवा दिया प्रिंट, और आपने c को प्रिंट करवा दिया। तो ये जो है फ़ंक्शन डेफिनेशन, ये एक्चुअल फ़ंक्शन है जिसके अंदर आपका पूरा कोड लिखा हुआ है, ठीक है। और हमको क्या करना पड़ता है, क्योंकि हमने एक बार लिख दिया तो हम उसको करवाते हैं कॉल, और इन दोनों से पहले हमको क्या करना पड़ता है, डिक्लेयर। तो अब हम देख लेते हैं फटाफट से कि प्रोग्राम जो है उसमें हम फ़ंक्शन बनाएँगे तो सिंटेक्स क्या होगा। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ंक्शन का रिटर्न टाइप बताना होगा। यदि फ़ंक्शन कोई भी वैल्यू को रिटर्न नहीं करेगा तो इस जगह आप लिखोगे वॉइड। वॉइड के बाद में लिखेंगे हम अपने फ़ंक्शन का नाम, जो भी नाम आपको देना, क्योंकि हम यूजर हैं, हम ये फ़ंक्शन बना रहे हैं, इसलिए हमारे द्वारा बनाए गए फ़ंक्शन को यूजर डिफाइंड फ़ंक्शन बोलेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ ब्रैकेट दिख रहा है आपको, इस ब्रैकेट के अंदर जितनी भी आर्ग्यूमेंट्स देना है, जितनी वैल्यूज आपको पास करवानी है वो यहाँ आप लिख सकते हो। तो उसमें भी आपको पहले डेटा टाइप बताना पड़ेगा, उसके बाद उस आर्ग्यूमेंट का नाम, जैसे मान लो int a comma int b comma int c, एक से ज्यादा है तो कॉमा लगा लगा के लिखोगे, और अगर एक ही है तो डायरेक्ट इंट ए लिख दिया, ठीक है। फिर यहाँ ये करली ब्रैकेट दिख रहा है, इस ब्रैकेट से इस ब्रैकेट के बीच में यहाँ जो भी लिखोगे वो उस फ़ंक्शन के अंदर का बॉडी कहलाएगा, ठीक है। तो इसमें वही कोड आएगा जिसको आप एग्जीक्यूट करना चाहते हो।
तो अब हम देख लेते हैं कि सी प्रोग्रामिंग में आपका Function काम कैसे करता है। तो देखो, सबसे पहले लगाएँगे हम हेडर फाइल्स तो S T D I O dot H और जनरली कोनियो डॉट एच भी लगाते हैं। बहुत से सिस्टम में कोनियो की नीड नहीं होती है, इसलिए यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है। आप चाहें तो लगा भी सकते हैं अगर आपके सिस्टम की रिक्वायरमेंट है तो। उसके बाद हमने क्या किया, अब देखो यहाँ पर हमने डायरेक्ट क्या कर दिया, Function को यहीं पर डिफाइन कर दिया। तो क्या करा, वॉइड। वॉइड का मतलब है ये डेटा टाइप क्या बताता है कि ये वाला Function कोई भी वैल्यू को रिटर्न नहीं करेगा। जब ये रिटर्न नहीं करेगा मतलब ये अपनी चीजों को इसी के अंदर ही प्रिंट भी करवा देगा। यहाँ Function का नाम, और ये देखो यहाँ आर्ग्यूमेंट में भी कुछ नहीं दिया है। तो ये किस तरीके का Function हुआ, वॉइड टाइप विदाउट आर्ग्यूमेंट। और यहाँ पर आ गया आपका मेन Function, ठीक है। अब यदि हम देखें तो ये देखो, ये जो Function नेम यहाँ लिखा था वही यहाँ पर भी लिखा हुआ है, लेकिन इसके आगे वॉइड नहीं लिखा हुआ है और इसके बाद सेमी कॉलन लगा हुआ है जो कि यहाँ नहीं था। तो ये है हमारे Function की कॉलिंग। इस जगह पे जाके हम Function को क्या करवा रहे हैं, कॉल करवा रहे हैं। तो जब ये प्रोग्राम एग्जीक्यूट होगा तो कैसे होगा, एग्जीक्यूशन हमेशा शुरू कहाँ से होगा, मेन Function से। मेन पे आए, मेन की ये जितनी लाइंस थी वो एग्जीक्यूट हो गई। जैसे ही ये वाली लाइन एग्जीक्यूट होगी तो मेन से कंट्रोल किसके पास चला जाएगा, इस Function के पास। इसके अंदर आए, इसमें जितनी भी लाइंस थी वो सारी एग्जीक्यूट हुई और फिर से कंट्रोल कहाँ आ जाएगा आपके, इस लाइन के जस्ट नीचे जो मेन Function में ही है जो, उसके पास में कंट्रोल आ जाएगा। तो इस तरीके से हमारा, और फिर आगे आगे एग्जीक्यूशन चलता रहेगा। जैसे ही उसको मेन Function बंद मिलेगा तो एग्जीक्यूशन खत्म हो जाएगा। तो ये था हमारा कि वो एग्जीक्यूट कैसे होता है। तो चलिए अब हम एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। इस एग्जाम्पल में हमने क्या किया है, दो नंबर्स को ऐड करवाया है। तो अपने Function का नाम हमने रखा है ऐड नंबर्स, ठीक है, और इसका रिटर्न टाइप बता दिया है इंट, मतलब ये दो इंटीजर को ऐड करके जो रिजल्ट होगा उसको रिटर्न करेगा। तो यहाँ देखें यदि हम, तो इसको बोलेंगे डिक्लेरेशन। क्यों डिक्लेरेशन है, क्योंकि यहाँ सेमी कॉलन आ गया है। इसके बाद वो जो करली ब्रैकेट थे वो भी नहीं दिख रहे हैं, मतलब डेफिनेशन नहीं दी, यहाँ सिर्फ डिक्लेरेशन है, ठीक। अब हम आ जाते हैं मेन Function में। मेन में हमने क्या बोला, यूजर को तीन डेटा जो आपके वेरिएबल्स थे वो हमने डिक्लेयर कर दिए, एन वन, एन टू और सम नाम का। अब हमने प्रिंट क्या करवाया, प्रिंट करके लिखवा दिया कि enter two numbers. Scanf function से हम वैल्यू को रीड करते हैं। अब ये जो एन वन और एन टू है, इनका डेटा टाइप क्या है, इंटीजर। तो इंटीजर के लिए जो स्पेसिफायर है वो है परसेंट डी।
इससे पहले वाली वीडियो मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किए हैं ये स्पेसिफायर, वो भी देख लेना। तो ये नंबर जब लेना है तो परसेंट डी लिखा, दूसरा भी लेना है तो फिर से परसेंट डी लिखा। यहाँ पर कॉमा नहीं लगाते हैं। ये दोनों को डबल कोट्स में लिख के कॉमा लगा दिया और फिर ये पहली वाली वैल्यू कहाँ जाएगी तो लिखा एम परसेंट एन वन, मतलब एन वन के एड्रेस पे जाए पहली वैल्यू, दूसरी एन टू के एड्रेस पे जाए। ठीक है, तो इसका एड्रेस मतलब कहीं उसको मेमोरी मिली, मेमोरी में कहीं जगह मिली, उसका जो एड्रेस है उस पर ये चीजें स्टोर हो गई। तो जो भी वैल्यू आपने पहले नंबर पे डाली वो गई एन वन में, दूसरे नंबर की वैल्यू गई एन टू में। फिर हमने क्या किया, जो सम नाम की वेरिएबल थी इसमें क्या करवाया हमने, यहाँ Function कॉल किया। कॉल किया तो देखो यहाँ दो वैल्यू देना थी तो दो वैल्यू हमने दे दी एन वन और एन टू। यहाँ फिर से डेटा टाइप नहीं लिखना है क्योंकि हम कॉल करवा रहे हैं, तो सीधे सिर्फ वैल्यू देना है। तो जैसे ही हम ये चीज यहाँ पर ये कॉल होगा तो कंट्रोल जाएगा कहाँ पर, इस Function के पास में। यहाँ ये है Function, ये थी Function की कॉलिंग और ये है Function की डेफिनेशन। तो देखो डेफिनेशन में ये सेम लिखा हुआ है बट सेमी कॉलन नहीं है और ये ब्रैकेट लगा के उसकी बॉडी आ गई, इसको बोलते हैं डेफिनेशन। और जहां पर सेमी कॉलन लगा हुआ है और कर्ली ब्रैकेट्स के साथ उसका स्टेटमेंट नहीं है उसको बोलते हैं डिक्लेरेशन। ठीक है, तो हम आ गए यहाँ पर। यहाँ क्या हुआ, ए और बी उसको दो वैल्यू मिल जाएगी। कहाँ से आई, एन वन वाली आ गई ए में, एन टू वाली आ गई बी में। ये जो है आपके ए और बी, ये है आपके फॉर्मल आर्ग्यूमेंट्स, और जो यहां से जा रहे हैं ये हैं आपके एक्चुअल आर्ग्यूमेंट्स, मतलब एक्चुअल वैल्यू इधर से जा रही है, कॉपी होगी किसमें, ए और बी में। इसी को कॉल बाय वैल्यू Function भी कहते हैं। तो ए और बी आ गई। अब क्या करा हमने, यहाँ एक रिजल्ट नाम का वेरिएबल लिया और रिजल्ट में क्या दे दिया, ए प्लस बी। उसके बाद ये जो रिटर्न है ये कीवर्ड है। ये क्यों लगाना पड़ा, क्योंकि यहाँ आपने इंट लिखा है, तो हमारी जो इंटीजर वैल्यू है वो यहाँ से इस Function से रिटर्न होगी। तो यहाँ से जो भी आपने वैल्यू दी थी वो दोनों जुड़ के, मान लो आपने पांच और दस दिया था तो रिजल्ट में आ गया पंद्रह, और ये वैल्यू कहाँ जाएगी वापस इसके पास। तो इस जगह जब पंद्रह आया तो किस में सेव हो गया वो, इस सम के अंदर। ठीक है, कंट्रोल वापस कहाँ आ गया है, मेन के अंदर आ गया है अगली लाइन पे, और सम में वैल्यू आ गई थी वो यहाँ पर जाके हमने प्रिंट करवा दी। और यहाँ क्योंकि मेन के आगे भी इंट लिखा है इसलिए हमने यहाँ लिखा रिटर्न जीरो। अगर आप यहाँ वॉइड मेन लिखते तो आपको रिटर्न नहीं करवाना पड़ता। ठीक है, और जनरली आपने मेन के अंदर गेट सी एच देखा होगा, वो गेट सी एच क्या काम करता है, जब तक आप कोई की प्रेस नहीं करते हो तब तक आउटपुट स्क्रीन को होल्ड करवा के रखता है वो।
ठीक है? तो ऐसा हम क्यों करवाते हैं? प्रोग्राम एंड करने के लिए नहीं, बल्कि उस स्क्रीन को होल्ड करवाने के लिए, ताकि हम आउटपुट देख पाएँ। यदि आप गेट सी एच नहीं लगाएँगे तो इतनी फास्ट कंप्यूटर काम करता है, वो फटाक से आपको आउटपुट दे के वापस से अपने एडिटर पे चला जाएगा और हम देख भी नहीं पाएँगे। ठीक है? इसलिए जनरली यहाँ पर गेट सी एच लगाया जाता है। सो आई होप आपको वीडियो समझ में आई होगी। तो आई थिंक हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और यदि आपको रिकर्शन पर वीडियो चाहिए तो मुझे आपसे कमेंट्स चाहिए इस वीडियो में कि रिकर्शन पर वीडियो बनाइए, वो भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है और काफ़ी इजी गोइंग वे में हम उसको एक्सप्लेन करेंगे यदि आप कहेंगे तो। So thanks for watching, keep subscribing, liking and sharing the videos. मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।